हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम करेंगे Exercise 12.1 का Question number 15। तो Question number 15 क्या कहता है? Mother wants to divide rupees 36 between her daughters. Mother जो है वो 36 रुपीज़ को डिवाइड करना चाह रही है श्रेया और भूमिका के बीच में, in the ratio of their age. और कैसे डिवाइड करना चाह रही है? उनकी एज के Ratio में। If age of Shreya is 15 years and age of Bhumika is 12 years, find how much Shreya and Bhumika will get. तो यहाँ पे ये जो 36 रुपीज़ हैं इसको श्रेया और भूमिका की एज के Ratio में डिवाइड करना है। तो पहले हम क्या करते हैं, Ratio फाइंड आउट कर लेते हैं। तो यहाँ पे सॉल्यूशन लिख लेते हैं। टोटल रुपीज़ कितने हैं? Total rupees is equals to rupees 36। ठीक है, ये टोटल रुपीज़ हो गए। अब यहाँ पे Ratio फाइंड आउट कर लेते हैं। एज ऑफ श्रेया, श्रेया की एज ऊपर लिखेंगे और नीचे लिखेंगे एज ऑफ भूमिका। अब यहाँ पे श्रेया की एज कितनी दे रखी है? इफ श्रेया इज 15 ईयर्स, तो यहाँ पे 15 ईयर्स लिख लेंगे। और भूमिका की एज कितनी दे रखी है? 12 ईयर, तो यहाँ पे लिखेंगे 12 ईयर्स। अब यहाँ पे ईयर्स ईयर्स कैंसिल आउट हो जाएगा। अब यहाँ पे ये 15 है, ये 12 है, 3 से ये भी डिविजिबल है, 3 से ये भी डिविजिबल है, तो 3 से डिवाइड कर देते हैं। 3 5 जा 15, 3 4 जा 12, तो ये क्या Ratio आ गया? 5 Ratio 4। अब यहाँ पे 36 रुपीज़ को इस Ratio में डिवाइड करना है। इसका क्या मतलब हुआ कि श्रेया के पास अगर 5 रुपए जाएंगे तो भूमिका को 4 रुपए मिलेंगे। तो टोटल रुपए कितने हो गए? 5 प्लस 4 9, यानी जब मदर जो है वो 36 में से 9 रुपी देगी तो 5 जो है वो श्रेया के पास जाएगा, 4 जो है भूमिका के पास जाएगा। यहाँ पे 5 श्रेया 4 भूमिका, टोटल कितना निकल गया? 9। उसके बाद में जो बाकी पैसे बचे उसमें से फिर 5 श्रेया को देगा और फिर 4 भूमिका को देगा, तो फिर जो है 9 रुपीज़ निकल जाएंगे। इस तरह से करते करते वो कब तक रुपए पैसे डिवाइड करती रहेगी? जब तक उसके 36 रुपीज़ ख़त्म ना हो जाए। ठीक है, तो ये कितनी बार करेगी? 5 4 is equals to 9, 5 4 is equals to 9। अब यहाँ पे 9 को अगर हम 4 टाइम्स ऐड करेंगे तो ये 36 आ जाएगा। तो ये तो समझाने के लिए है, करना कैसे है। अब यहाँ पे देखो सम ऑफ Ratio, ये क्या आएगा हमारा? 5 प्लस 4 9, यानी जब 9 रुपीज़ दिए, क्योंकि 9 9 करके दे रही है, जो मदर है वो 9 9 रुपीज़ करके दे रही है, 9 में से 5 जो है वो श्रेया को मिल रहा है और 4 भूमिका को मिल रहा है। तो यहाँ पे हमने लिखा सम ऑफ Ratio जो कि आया 9, तो श्रेया को कितने मिल जाएंगे? श्रेया will get. Total कितने हैं? नाइन, और नाइन में से कितने श्रेया को मिल रहे हैं? फाइव, तो यहाँ पे फाइव अपॉन नाइन आ जाएगा। और चूंकि टोटल कितने पैसे हैं, सारे पैसे बांटने हैं थर्टी सिक्स के थर्टी सिक्स, तो यहाँ पे हम थर्टी सिक्स से मल्टीप्लाई कर देंगे और ये क्या आ जाएगा, नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, तो यहाँ पे ट्वेंटी रुपीज़ आ जाएंगे। श्रेया को ट्वेंटी रुपीज़ मिल गए। अब हम बात करते हैं भूमिका की। भूमिका will get कितना रुपए मिलेगा भूमिका को? जैसे अगर हमने नाइन रुपीज़ दिए तो नाइन में से फोर भूमिका को मिला है, तो नाइन को हम नीचे लिखेंगे, फोर को ऊपर लिखेंगे। मल्टीप्लाई किससे करेंगे? टोटल रुपीज़ से, जो कि हैं थर्टी सिक्स। अब यहाँ पे नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, तो यहाँ पे ये सिक्सटीन रुपीज़ आ जाएगा। यही हमारे आंसर हो जाएंगे, क्योंकि हमसे यही चीज़ पूछी थी, find how much Shreya and Bhumika will get. तो श्रेया को ट्वेंटी रुपीज़ मिल जाएंगे और भूमिका को सिक्सटीन रुपीज़ मिल जाएंगे। क्वेश्चन समाप्त। नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चंस। आज के लिए बस इतना ही।